दोस्तों, अगर आप भी virat Kohli के शतक से खुश हो तो आप इस वीडियो को एक लाइक करें। जहां दोस्तों virat Kohli ने भारत को मुकाबला जिताने के बाद क्या बोला और दोस्तों भारत की टीम बांग्लादेश को हराने के बाद पॉइंट्स टेबल में कहां पर पहुंच गई और दोस्तों भारत की इस जीत में किस खिलाड़ी ने क्या योगदान दिया, आइए दोस्तों जानते हैं और जानते हैं India vs Bangladesh के मैच का पूरा हाईलाइट। जी हाँ दोस्तों, भारत और बांग्लादेश की टीम के बीच ये मुकाबला वर्ल्ड कप का सत्रहवां मुकाबला था, जहां भारत की टीम इससे पहले अपने तीनों के तीनों मैच जीत कर आ रही थी और अपनी चौथी जीत तलाश रही थी। तो दोस्तों बांग्लादेश की टीम ने इससे पहले तीनों मैचों में भारत को हराया था और पिछले तीन मैच वो भारत को हराती आ रही थी। अब ऐसे में दोस्तों भारत की टीम अपना वर्ल्ड कप का ये मुकाबला जीतती तो फिर उनकी चौथी जीत होती और अगर बांग्लादेश की टीम अगर भारत को हराती तो फिर बांग्लादेश की भारत के ऊपर लगातार चौथी जीत होती। लेकिन जब इस मैच में टॉस हुआ तो फिर टॉस बांग्लादेश की कप्तान नाजिबुल शंटो ने जीता और उन्होंने पहले बल्लेबाजी चुनी, जहां उनकी तरफ से उनके शुरुआती बल्लेबाजों ने बांग्लादेश को अच्छी शुरुआत दिलवाई और बांग्लादेश की टीम ने दो सौ छप्पन रन बना दिए थे आठ विकेट के नुकसान पर, जहां बांग्लादेश की तरफ से सबसे ज्यादा रन लिटन दास ने छियासठ रन बनाए थे। तो इसके बाद तंजीद हसन ने भी इक्यावन रनों की पारी खेली थी। तो आखिरी में मोहम्मदुल्लाह ने छियालीस रन बनाए थे। जहां भारत की गेंदबाजी एक बार फिर से कमाल की रही, जहां जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद सिराज और रविंद्र जडेजा को दो-दो विकेट हाथ लगी थी, तो कुलदीप और ठाकुर ने भी एक-एक विकेट लिया था। अब दोस्तों इसके जवाब में जब भारत की टीम टारगेट का पीछा करने उतरी तो फिर दोस्तों एक बार फिर से कप्तान रोहित ने एक बार फिर से कप्तानी पारी खेली और भारत को तगड़ी शुरुआत दिलवाई और उनका साथ इस बार शुभमन गिल ने पूरी तरह निभाया, क्योंकि ये दोनों ही बल्लेबाज इस मैच में काफी तगड़े तगड़े शॉट खेल रहे थे और पहले विकेट के लिए ही अट्ठासी रनों की पार्टनरशिप कर ली थी। हालांकि दोस्तों रोहित शर्मा अड़तालीस रन बनाकर आउट हो गए थे और अपने अर्धशतक से केवल दो ही रन दूर रह गए थे, जहां इसके बाद शुभमन गिल ने अपना अर्धशतक तो पूरा किया लेकिन वो तिरपन रन बनाकर आउट हो गए। लेकिन एक तरफ virat Kohli इस मैच में कमाल की बैटिंग करते जा रहे थे और भारत की पारी को आगे बढ़ाए जा रहे थे और इसी बीच श्रेयस अय्यर केवल उन्नीस रन बनाकर आउट हो बैठे, जहां भारत के तीन विकेट एक, एक सौ अठहत्तर रन के स्कोर पर गिर चुके थे। लेकिन इसके बाद virat Kohli का साथ केएल राहुल ने दिया और इसके बाद virat Kohli ने एक बार फिर से शानदार शतक जड़ के अपने वनडे करियर का अड़तालीसवां शतक जड़ दिया। जी हाँ दोस्तों, virat Kohli ने छक्का लगाकर अपना शतक पूरा करा था और भारत को भी सात विकेटों से जीत दिलवा दी थी। तो दोस्तों राहुल ने भी चौंतीस रन बनाए थे और दोस्तों भारत की टीम ये मुकाबला जीतकर पॉइंट्स टेबल में जहां दूसरे नंबर पर ही रही, क्योंकि दोस्तों न्यूजीलैंड की टीम ने भी अपने चारों के चारों मैच जीते हैं और उनकी नेट रन रेट भारत से अच्छी है। इस वजह से दोनों टीमों के चार-चार पॉइंट है और दोस्तों भारत की टीम नेट रन रेट की कम होने की वजह से दूसरे नंबर पर है। लेकिन दोस्तों इन दोनों टीमों के बीच अब अगला मुकाबला होगा और दोस्तों एक टीम को पांचवी जीत हाथ लगेगी तो दोस्तों एक टीम की जीत पर ब्रेक लगेगा। ऐसे में इन दोनों टीमों के बीच वर्ल्ड कप का ये बड़ा मुकाबला संडे के दिन होगा, जहां तीसरे नंबर पर साउथ अफ्रीका है, उनके चार पॉइंट है, तो पाकिस्तान की टीम उनके भी चार पॉइंट है और इंग्लैंड की टीम पाँचवें नंबर पर है, उनके दो पॉइंट है। और दोस्तों ऑस्ट्रेलिया छठे नंबर पर है, उनके भी दो पॉइंट है। और दोस्तों बांग्लादेश की टीम जिनके दो पॉइंट है और उन्होंने अपने चार मैच खेले हैं। तो दोस्तों आठवें नंबर पर नीदरलैंड है, उनके दो पॉइंट है। और नौवें नंबर पर अफ़गानिस्तान है, उनके दो पॉइंट है। और श्रीलंका की टीम का भी खाता नहीं खुला है, उन्होंने तीनों के तीनों मैच हारे हैं। लेकिन दोस्तों इस मैच में शानदार जीत के लिए virat Kohli को प्लेयर ऑफ the match चुना गया। और दोस्तों जब मैच के बाद उनका इंटरव्यू हुआ तो उन्होंने कहा कि ये हमारी टीम की एक शानदार जीत है, जहां शुरुआत में रोहित शर्मा और शुभमन गिल ने भारत को एक अच्छी शुरुआत दिलवाई। इसके बाद प्लेटफॉर्म पूरी तरह सेट था और मुझे केवल गेम आगे चलाना था और इसके बाद आखिरी में आकर केएल राहुल ने मेरा पूरा साथ दिया और इसके बाद भारत की टीम ये मुकाबला आराम से जीत गई। भारत के कप्तान रोहित शर्मा और शुभमन गिल समेत केएल राहुल की जबरदस्त तारीफ कर दी और भारतीय गेंदबाजों की भी जबरदस्त तारीफ करते हुए कहा कि कमाल की गेंदबाजी कर रहे हैं, जहां ये पिच 300 के पार जाने वाली थी, लेकिन हमारे गेंदबाजों ने कमाल का प्रदर्शन करके बांग्लादेश की टीम को दो सौ छप्पन रन के स्कोर पर ही रोक दिया था और हमारी जीत में चारों ही मैचों में गेंदबाजों का काफी बड़ा योगदान रहा है। ऐसे में दोस्तों virat Kohli इस जीत के बाद अपनी टीम की जबरदस्त अंदाज में तारीफ कर चुके हैं। ऐसे में दोस्तों आपको ये मुकाबला कैसा लगा था, आप अपनी कीमती राय हमें नीचे कमेंट में जरूर बताएं।